अपार हर्श और कर्तल ध्वनी से स्वागत कीजिए श्री अमिताब बच्चन जी का श्री अमिताब बच्चन को सिनिमा में उनके उतक्रेश और अमूल्य योगदान के लिए भारत सरकार द्वारा भारतिय सिनिमा के इस सर्वोच्चे और प्रतिष्ठित पुरसकार से नवाजा जाता है अमिताब बच्चन वो प्रतिभावान अभिनेता है जिनके अभिने ने अनिक पीडियों के दर्शकों का मनुरंजन किया है और उनको प्रेरित भी किया है वे दशकों तक भारतिय युवाओं की भावनाओं के प्रतिबिम्ब रहे और अपनी प्रतिभा से किरदारों को सशक्त बनाया उन्होंने अपने अभिने की प्रवीन्ता से प्रतेक चरित्र के विभिन पहलियों को उजागर किया जिसने दर्शकों पर समुचित प्रभाव डाला और उनके हिदे को छुआ श्री अमिताब बच्चन की बहुमुखी अभिने प्रतिभा भारतिय फिल्म जगत में निरंतर पांच दशकों से अधिक की अभिने यात्रा जो की विभिन अविस्मर्णिये पात्रों के जरिये सदैव अमर है के लिए ये प्रशस्ति प्रदान की जाती है श्री अमिताब बच्चन है दादा साहब फाल के सम्मान से सम्मानेद श्यमिताब बच्चन जी से हम अनुरोध करेंगे कि वो आएं और दो शब्द कहें भारत के राशपती माननिय और परमादर्नी श्यरामनात कोविंजी सुचना प्रसारन मंत्री हादर्नी प्रकाश चावडिकर जी यहां उपस्तित सभी परिष्ट अतितिगन राश्टी पुरुसकार से सम्मानेद सभी विजेता देवी और सर्जुनम मैं भारत सरकार सुचना प्रसारन मंत्राले और राश्टी पुरुसकार के जितनी भी जूरी के सदसे उनको मैं अपनी और से अतियंत अपना आभार प्रकट करना चाहता हूँ कि आज उन्होंने मुझे इस योग यह समझा कि मैं दादा साब फाल के पुरुसकार से सम्मानेद किया जाओं हने एक धन्यवाद इश्वर की कृपा रही है माता पिता का अशिर्वाद रहा है फिल्म उद्यों के सभी निर्माता निर्देशक और जितने सैक अलाकार उनका साथ रहा है लेकिन सबसे ज़्यादा भारत की जन्ता का स्नेह और निश्टा पूर्ण प्रोटसाहन रहा है जिसकी वज़े से आज मैं आपके सामने खड़ा हूँ दादा साथ भाल के पुरुसकार की स्थाबना पचास वर्ष पहले हुई थी और इतने ही वर्ष मुझे इस फिल्म उद्योग में भाग लगने का काम करने का सभागी प्राप्त हुआ इसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ इस पुरुसकार को मैं बहुत ही विनम्रता से स्विकार करता हूँ अपना आभार प्रकट करता हूँ और नमस्कार करता हूँ अंत में जाने से पहले एक छोटी सी बात कहना चाहूँगा यदि आपकी आग्या हो जब इस पुरुसकार की घोशना हुई तो मेरे मन में एक संदेय उठा और दृष्टिता के लिए एक शमाप्रारती हूँ कि क्या कहीं ये संकेत है मेरे लिए कि भाई साथ अब आपने बहुत काम कर लिया आप घर बेट के आराम कीजिए क्योंकि देवियों सजनों अभी भी थोड़ा बहुत काम बाकी है जिसे मुझे अभी पूरा करना है और आगे भी कुछ ऐसी संभावनाय बन रही है जहां मुझे काम करने का अफसर मिलेगा यदि इसकी पुष्टी हो जाए तो बड़ी प्रिपा होगी आपकी धन्यवाद